आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
वैद्युत आवेश Q को दो भागों Q1 व Q2 में विभक्त करके परस्पर r दूरी पर रखा गया है। दोनों के मध्य प्रतिकर्षण का बल अधिकतम होने की शर्त क्या होगी? हमें क्या बताना है? कोई हमारे पास एक कैपिटल Q आवेश है, ठीक? ये हमारे पास कैपिटल Q आवेश था। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि इस, इस आवेश को दो भागों में विभक्त कर दिया गया, मतलब कि इस आवेश को दो भागों में तोड़ दिया गया। एक हमारे पास क्या है Q1 भाग, दूसरा हमारे पास क्या है Q2 भाग, ठीक? कैपिटल Q को दो भागों में तोड़ा गया Q1 और Q2 में। अब क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि इन दोनों को तोड़ के r दूरी पर रखा गया है, तो मतलब हमारे पास जो Q1 है यहाँ पे है, Q2 हमारा इस दिशा में है। ये हमारे पास क्या हो गया Q1 और Q2। Question में कहा जा रहा है दोनों को r दूरी पर रखा गया है, दोनों के बीच की दूरी ये हमारे पास r है। अब क्वेश्चन में कहा जा रहा है दोनों के मध्य प्रतिकर्षण का बल अधिकतम होने की क्या शर्त होगी। चूंकि हम देख पा रहे हैं Q1 Q2 हमारे पास क्या है, धनात्मक है, तो इनके बीच क्या होगा, प्रतिकर्षण बल लगेगा। एक हमारा Q2 Q1 पे इतना बल लगाएगा प्रतिकर्षण का बल F, उतना ही प्रतिकर्षण का बल हमारा Q1 Q2 पे लगाएगा F का मान। तो क्वेश्चन में क्या बताना, इस F के अधिकतम मान होने के लिए शर्त क्या होगी ये हमें बताना है, ठीक। इस बल को क्या होना चाहिए, अधिकतम होना चाहिए। तो जैसा कि क्वेश्चन में दिया है, ये हमारा Q1 Q2 किससे बने हैं, Q बराबर Q1 प्लस Q2। एक चीज़ तो हमें ये पता है कि इसी कैपिटल Q को तोड़ के दो भागों में डिवाइड किया गया था, तो कैपिटल Q बराबर हो जाएगा हमारे पास Q1 प्लस Q2 के बराबर। अब यहाँ से अगर हम प्रतिकर्षण का बल निकालें तो F की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी, K Q1 Q2 बटे आर स्क्वायर, उनके बीच की दूरी क्या है आर स्क्वायर. ये हमारा प्रतिकर्षण बल हो जाएगा। यहाँ से देखें अगर Q2 की वैल्यू यहाँ से हम निकालें, Q2 बराबर आ जाएगा हमारे पास Q माइनस क्यू वन, तो Q2 की वैल्यू उठा के आप यहाँ पे पुट कर दीजिए, तो जो हमारे पास प्रतिकर्षण बल हो जाएगा उसका मान आ जाएगा K Q one, Q two की जगह पे आप पुट कर सकते हैं Q माइनस क्यू वन, ठीक, बटे इनके बीच की दूरी हो जाएगा आर स्क्वायर. इस बल को हमें अधिकतम करना है। अब यहाँ पे आप एक चीज बताइए, ये बल हमारा किस पे निर्भर कर रहा है? आर तो हमारा नियत है, जो हमने दूरी रखी है वो तो हमारा चेंज नहीं हो सकता, फिक्स दूरी है। कैपिटल क्यू चेंज नहीं हो सकता। कैपिटल क्यू कोई हमसे कहता पाँच है, पाँच वोल्ट है, सॉरी पाँच कूलम है, तो इसी पाँच से तोड़ के हमें क्यू वन क्यू टू बनाया गया है। या तो क्यू वन हो सकता था एक चार, या तो क्यू वन हो सकता था दो, या तो क्यू टू हो सकता था तीन। अगर क्यू वन तीन हो गया तो क्यू टू हमारा दो हो जाएगा। इस तरह से हमारे पास कई तरीके हो सकते थे दोनों को तोड़ने का। तो यहाँ से हम कह सकते थे कि जो हमारा बल होगा वो Q1 पे निर्भर करेगा। Q1 की वैल्यू या तो एक होगी, या तो दो होगी, या तो तीन होगी, अगर हमारा Q पाँच है तो ठीक। अगर Q1 एक हो गया तो Q2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी? चार, और दोनों का समेशन मिला के हमारे पास हो जाएगा पाँच। तो यहाँ से हम देख पा रहे हैं जो हमारे पास बल है वो हमारा Q1 पे निर्भर कर रहा है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं अगर इसको हम Q1 के सापेक्ष में अवकलन कर दें, उसको ज़ीरो कर दें तो हमें अधिकतम बल मिल जाएगा। कोई भी फ़ंक्शन रहता है, फलन रहता है, उसको अधिकतम कैसे करते हैं? जिस पे हमारा फलन निर्भर करता है उसके सापेक्ष हम अवकलन करते हैं, उसको ज़ीरो के बराबर कर देते हैं। तो ये बल हमारा Q1 पे निर्भर कर रहा है, ठीक। जैसे जैसे Q1 की वैल्यू बदलेगी हमारा बल का भी मान बदलेगा। तो ये बल हमारा Q1 पे निर्भर कर रहा है। तो इस बल को हम Q1 के सापेक्ष अवकलन करके उसको ज़ीरो कर देंगे तो हमें अधिकतम बल मिल जाएगा। तो हम क्या निकालने वाले हैं अब? D F upon D Q one. किसके सापेक्ष में हम अवकलन कर रहे हैं? Q1 के सापेक्ष में। इसको किसके बराबर कर देंगे? ज़ीरो के बराबर। ये हमारा इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट था। अब यहाँ से देखेंगे, यहाँ पे f की वैल्यू आप उठा के पुट कर दीजिए। तो यहाँ से देखेंगे d upon D Q one, F की वैल्यू हमारे पास कितना है? के क्यू वन, ब्रैकेट में है Q माइनस क्यू वन बटे यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास आर स्क्वायर. अब यहाँ से आप देखिए के हमारा नियतांक है, बाहर आ जाएगा, आर स्क्वायर हमारा नियतांक है। तो यहाँ से इसको हम लिख सकते हैं के बटे यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास आर स्क्वायर, अंदर हमारे पास क्या बचेगा D upon D Q one. Q one के सापेक्ष हम क्या कर रहे हैं? अवकलन कर रहे हैं। इस क्यू वन को हम अंदर ले जाएँगे तो यहाँ पे हमारे पास बचेगा Q one into Q minus Q one square. अब इसका क्यू वन के सापेक्ष में आप अवकलन करेंगे तो क्यू वन का अवकलन हो जाएगा हमारे पास वन, क्यू तो हमारा नियत है, यहाँ पे बचेगा Q minus Q one square का क्यू वन के सापेक्ष अवकलन हो जाएगा हमारे पास टू क्यू वन, ठीक। ये हमारा अवकलन आ गया। बाहर हमारे पास कितना है? के बटे आर स्क्वायर. इसको हमको किसके बराबर करना था? ज़ीरो के बराबर करना था। तो इसको आप ज़ीरो के बराबर कर देंगे तो यहाँ से आप देखेंगे Q minus two Q one बराबर हो जाएगा हमारे पास ज़ीरो। इसका मतलब क्या आ गया? कैपिटल Q बराबर हो गया टू क्यू वन। तो हमें Q1 की वैल्यू हमने फाइंड आउट कर ली Q बाई टू। मतलब कि जो हमने Q1 Q2 का मान हमें निकालना था, तो यहाँ से हमने देखा Q1 की वैल्यू आ गई Q बाई टू। तो यहाँ से Q2 की वैल्यू आप निकाल सकते हो। Q2 की वैल्यू भी हमारे पास अगर इसको देखें Q2 की वैल्यू भी हमारे पास आ जाएगी Q बाई टू। इसका मतलब जो हमारे पास आवेश Q था उसको हमने आधा आधा भाग में तोड़ दिया था। ये हमारे पास जो आवेश Q था इसको हमने दो भागों में इस तरह से आधा तोड़ दिया था। एक हमारे पास आ गया था Q बाई टू और Q2 जो हमारे पास दूसरा आवेश था वो हमारा हो गया था Q बाई टू। तो उस समय उनके बीच में जो बल लगेगा, अगर इस आवेश को आप आधा आधा तोड़ेंगे तो जो बल लगेगा उनके बीच में वो बल हमारा अधिकतम होगा, ठीक। अगर यहाँ पे पाँच हमने मान रखा था पाँच कुलम का आवेश था तो Q1 की वैल्यू कितनी हो जाती? दो दशमलव पाँच कुलम, ठीक। Q1 आधा आधा दोनों को तोड़ना था, Q1 हमारा हो जाता दो दशमलव पाँच कुलम, Q2 भी हमारा हो जाता दो दशमलव पाँच कुलम, तो दोनों को जोड़ते तो टोटल हमें मिल जाता पाँच कुलम। इस समय जब Q1 Q2 की वैल्यू दो दशमलव पाँच कुलम हो जाती तो उन पे जो प्रतिकर्षण बल लगता वो हमारा अधिकतम होता, इसका मतलब यही है, ठीक। तो शर्त क्या होनी चाहिए थी कि जब आप इस कैपिटल Q को आप डिवाइड करेंगे, मतलब विभक्त करेंगे, तो Q1 और Q2 दोनों बराबर होंगे और क्या होगा हमारा, इस कैपिटल Q का आधा आधा होगा। यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।